पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने नीतीश दिल्ली पहुंचे...आज से ठीक पांच साल पहले यानी 16 अगस्त 2018 को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का निधन हो गया था। तब से हर साल दिल्ली में उनकी समाधि स्थल सदैव अटल पर उनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है। 2018 से 2022 यानी पूरे चार साल नीतीश आज तक वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने दिल्ली नहीं गए, लेकिन आज अचानक नीतीश को अटल बिहारी वाजपेयी की खूब याद आने लगी और वो पटना से दिल्ली के लिए रवाना हो जाते हैं और वाजपेयी को याद करते हुए कहते हैं कि अटल जी उनसे बहुत प्यार किया करते थे।
आज आकर के हमको मौका मिला उनसे बहुत ज्यादा, वो इतना प्रेम करते थे, इतना हम लोग उनकी इज्जत करते थे और हम कभी भूल नहीं सकते हैं उनको हमेशा। और उन्होंने किस तरह से कितना काम मुझको दिया। और
ऐसा पहली दफा हुआ जब नीतीश कुमार अटल बिहारी वाजपेयी को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि देने दिल्ली पहुंचे हों। आखिरकार पांच साल बाद नीतीश को अटल बिहारी वाजपेयी क्यों याद आए? BJP से अलग हुए नीतीश को ज्यादा दिन भी नहीं हुआ है। पिछले साल 9 अगस्त 2022 को ही नीतीश ने BJP का साथ छोड़ा था और आरजेडी का दामन थामा था। इतने साल BJP के साथ रहे, लेकिन कभी भी अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने दिल्ली नहीं पहुंचे थे। लेकिन अचानक से नीतीश ने प्लान किया और वो दिल्ली पहुंच गए। हालांकि नीतीश कुमार ने यह भी कहा कि जब 2018 में अटल जी का निधन हुआ था तो मैं यहां आया ही था, लेकिन बीच में कोरोना के कारण यहां नहीं आ पाया था।
आप जानते हैं जब उनका हुआ निधन तभी हम यहाँ आए और अंतिम संस्कार हुआ तो उस समय तो हम यहाँ मौजूद ही थे। तो आज यहाँ आकर के और बीच में तो मान लीजिए कि कोरोना का दौर आ गया था तो इसलिए।
लेकिन नीतीश कुमार का ये बयान एकदम कई तरह के सवाल उठाने लायक था। वो क्यों? क्योंकि कोरोना के कारण सिर्फ 2020 में ही स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल पर श्रद्धांजलि समारोह नहीं हुआ था। इसके अलावा हर साल उनकी पुण्यतिथि पर वहां श्रद्धांजलि समारोह का आयोजन किया गया था। लेकिन नीतीश कुमार 2018 के बाद पहली दफा उनकी समाधि स्थल पर आज पहुंचे हैं। देखिए, नीतीश कुमार के मन में अटल बिहारी वाजपेयी की स्मृति इस कदर हावी है कि शायद ही वो किसी मौका पर उनको भूले हों। बार-बार उनके मुंह से अटल जी का नाम निकलता है। सच कहें तो BJP के लोग अटल जी को उतना याद नहीं करते, उससे कहीं ज्यादा नीतीश कुमार अटल बिहारी वाजपेयी को याद करते हैं। BJP से अलग होकर 2022 में नीतीश ने जब महागठबंधन के साथ bihar में सरकार बनाई, तब भी नीतीश ने अटल जी को याद किया था। उन्होंने नाम तो नहीं लिया था, लेकिन उनके निशाने पर पीएम मोदी ही थे। उन्होंने BJP के साथ अपने संबंधों को याद करते हुए अपने संबोधन में अटल बिहारी वाजपेयी के लिए श्रद्धेय शब्द का भी इस्तेमाल किया था और अटल आडवाणी के जमाने की BJP और मोदी शाह के अभी वाली BJP के बीच में फर्क भी समझाया था।
अच्छा, ये सवाल भी उठता है कि नीतीश जो अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने पहुंचे, आखिर इसके मायने क्या हैं? ये भी हो सकता है कि अटल जी के बहाने नीतीश कुमार पीएम नरेंद्र मोदी को सिर्फ घेरना चाहते हों। दूसरा ये भी कारण हो सकता है कि अटल के जमाने की BJP का सॉफ्ट रुख बताकर वो BJP में ही फूट डालना चाहते हैं। और तीसरा कारण ये भी हो सकता है कि कहीं अब भी नीतीश के मन में BJP से अलग होने की कसक तो नहीं है। क्या अब भी नीतीश कुमार पछताते तो नहीं हैं? खैर, सवाल तो कई हैं, लेकिन एक महत्वपूर्ण सवाल ये भी है कि आखिर नीतीश कुमार को 2018 के बाद यानी पूरे 5 साल बीतने के बाद अचानक अटल बिहारी वाजपेयी क्यों याद आए? जवाब हम आप पर छोड़ते हैं। आप क्या सोचते हैं इस विषय पर, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। bihar jharkhand से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहें TV9 Bihar Jharkhand. शुक्रिया।